अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक हो गए। तो आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह हम लोग phase 2 का practice test number 5 explain करेंगे। तो एमसीक्यू नंबर 1 में कहता है कि enzymes in the gastric juice of many infants mammals that participate in milk protein. तो हमारे पास गैस्ट्रिक जूसेस के अंदर एक एंजाइम होता है, ठीक है, जो कि मिल्क के अंदर मौजूदा प्रोटीन्स को जो है वो डाइजेस्ट कर रहा होता है, ठीक है। तो उस एंजाइम को जो है वो रेनिन कहते हैं, ठीक है, R E double N I N. ये जो सिंपल जिसमें एक एन होता है ना, ये हमारे पास हार्मोन है, ठीक है, ये एक हार्मोन है। और हमारे पास ये जो R E double N I N है ना, ये हमारे पास एंजाइम है, ठीक है। और ये जो हमारे पास रेनिन हार्मोन है ना, ये गैस्ट्रिक ग्लैंड से जो है वो सिक्रीट होता है, ठीक है। Option B is correct. Next two में कहता है कि एल्वोलाई आर एब्सेंट हैं। तो हमारे पास फिशेस के अंदर, एम्फीबियंस के अंदर और मैमल्स के अंदर जो है वो गैसियस एक्सचेंज जो है वो एल्वोलाई में होती है, मतलब इनमें एल्वोलाइज प्रेजेंट होते हैं, जबकि बर्ड्स में हमारे पास एल्वोलाइज जो है वो एबसेंट होते हैं। So option B is correct, sorry C is correct, ठीक है। अब आप लोगों से मेरा क्वेश्चन है कि अगर हमारे पास बर्ड्स में एल्वोलाई एबसेंट होते हैं तो इनमें हमारे पास गैसियस एक्सचेंज किसके थ्रू होती है? आप लोगों ने मुझे वो कमेंट्स में बताना है, ठीक है। नेक्स्ट एमसीक्यू नंबर 3 में कहता है कि एच आई वी कंटेन्स, तो हमारे पास ह्यूमन इम्यून डेफिशिएंसी वायरस में जो है वो दो आर एन एज प्रेजेंट होते हैं। Option A is correct. Fourth में कहता है कि most favourable host cell of the H I V, तो हमारे पास जो ह्यूमन इम्यून डेफिशिएंसी वायरस होता है ना, तो ये बेसिकली जाकर टी सेल्स पर जो है वो अटैक करता है, ठीक है। Option B is correct. Fifth में कहता है कि which one of the following is not opportunistic diseases related to H I V infection. तो हमारे पास ऐसी डिजीजेस जो कि एच आई वी इन्फेक्शन के साथ साथ जो है वो रिलेट कर रही हों, तो ऐसी डिजीजेस को हम लोग अपॉर्चुनिस्टिक डिजीजेस कहते हैं, ठीक है। अब हमारे पास रिकरेंट निमोनिया, पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस और टॉक्सोप्लाज्मोसिस, ये सारी जो है वो अपॉर्चुनिस्टिक डिजीजेज है, ठीक है। Destruction of the body immune system, it is not an opportunistic disease related to H I V. So option A is correct. Next MCQ number 6 में कहता है कि bacteria living on guts form the association of. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता हो कि ये गट्स क्या होते हैं। तो गट्स जो है वो आपका जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक होता है ना, जिसे हम लोग जी I T भी कहते हैं, ठीक है, तो उसका दूसरा नाम जो है वो गट्स है, ठीक है। अब हमारे पास ये जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक होता है, इसके ऊपर जो है वो बैक्टीरिया जो है वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब ये बैक्टीरिया और जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक है, ये किस तरह की एसोसिएशन शो करती हैं एक दूसरे के साथ? ये म्यूचुअलिज्म शो करते हैं एक दूसरे के साथ। अब हम लोग देखते हैं कि म्यूचुअलिज्म क्या होता है, कमेंसलिज्म क्या होता है, ये टर्मिनोलॉजीज भी हम लोग यहीं पे जो है वो समझ लेते हैं।
अब म्यूचुअलिज्म जो है वो ऐसे कॉन्सेप्ट को कहते हैं जिसमें दोनों चीज़ों को जो है वो फ़ायदा हो रहा हो। फॉर एग्जांपल अब बैक्टीरिया जो है वो जीआईटी के ऊपर प्रेजेंट है तो मतलब ये डाइजेशन में भी हेल्प कर रहा है और मतलब हमें भी फ़ायदा हो रहा है और उस बैक्टीरिया को भी जो है फूड मिल रहा है, उसे भी फ़ायदा हो रहा है, तो उसे हम लोग जो है म्यूचुअलिज्म कहते हैं। मतलब ऐसा कॉन्सेप्ट या ऐसी एसोसिएशन जिसमें दोनों ऑर्गेनिजम्स को जो है वो फ़ायदा हो रहा हो तो उसे हम लोग म्यूचुअलिज्म कहते हैं, ठीक है। और ऐसी एसोसिएशन जिसमें सिर्फ एक ऑर्गेनिज्म को जो है वो फ़ायदा हो रहा हो और दूसरा जो है वो उसको कोई नुकसान नहीं हो रहा, ठीक है, वो जस्ट अनअफेक्टेड है, तो उसे हम लोग कमेंसलिज्म कहते हैं, ठीक है। अच्छा, ये हमारे पास नेक्स्ट है पैरासाइटिज्म। तो पैरासाइटिज्म में इस तरह से होता है ना कि कोई भी पैरासाइट जो है वो किसी ऑर्गेनिज्म को जो है वो अफेक्ट करता है, ठीक है, खुद तो उस पैरासाइट को फ़ायदा हो रहा होता है, मतलब उसे न्यूट्रिशन, उसे फूड मिल रही होती है, लेकिन ऑन द अदर साइड दूसरा जो होस्ट सेल है या होस्ट ऑर्गेनिज्म है उसे जो है वो नुकसान हो रहा होता है, ठीक है, उसमें कोई ना कोई डिजीज़ काज कर रहा होता है, तो ऐसी एसोसिएशन को जो है वो हम लोग कहते हैं पैरासाइटिज्म, ठीक है। अच्छा, तीसरी यहाँ पे एक टर्मिनोलॉजी है प्रेडेशन। तो प्रेडेशन बेसिकली ये शिकार करने को कहते हैं, ठीक है। तो, तो आप लोगों को जो है म्यूचुअलिज्म, पैरासाइटिज्म, कमेंसलिज्म, इसमें से एमसीक्यूज आ सकते हैं, ठीक है। मैं आपको फिर दोबारा से समराइज़ कर देता हूँ। अगर हमारे पास जो है वो दोनों चीज़ों को फ़ायदा हो रहा हो, ठीक है, उसे हम लोग म्यूचुअलिज्म कहते हैं। अगर एक को फ़ायदा हो रहा हो और दूसरे को नुकसान ना हो रहा हो, ठीक है, उसे हम लोग कमेंसलिज्म कहते हैं। अगर एक को फ़ायदा हो रहा है और दूसरे को नुकसान हो रहा है तो उसे हम लोग जो है वो पैरासाइटिज्म कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सेवन्थ में कहते हैं कि size of chloroplast in micrometers. तो हमारे पास जो क्लोरोप्लास्ट है इनका साइज जो है वो फोर टू सिक्स माइक्रोमीटर्स होता है, ठीक है, ऑप्शन सी इज़ करेक्ट। इसी के साथ साथ आप लोग यहाँ पे दो और चीज़ें हैं उनका भी साइज़ याद रख लो। हमारे पास जो न्यूक्लियस होता है ना, न्यूक्लियस, उसका साइज़ जो है वो टेन माइक्रोमीटर होता है। सॉरी, ये मैंने मिलीमीटर लिख लिया, ये माइक्रोमीटर है, ठीक है। और हमारे पास जो राइबोसोम्स होते हैं ना, उनका जो है वो ट्वेंटी नैनोमीटर साइज़ होता है, ठीक है। किसका? राइबोसोम्स का। क्लोरोप्लास्ट का फोर टू सिक्स माइक्रोमीटर होता है साइज़, न्यूक्लियस का जो है वो टेन माइक्रोमीटर होता है और राइबोसोम्स का जो है वो टेन सॉरी ट्वेंटी नैनोमीटर होता है। नेक्स्ट एट्थ में कहते हैं keratinized epithelium is found in. तो वापस हेयर्स में जो है वो केराटिनाइज्ड एपिथेलियम प्रेजेंट होता है, option A is correct. Next ninth में कहते हैं कि पॉलीपेप्टाइड चेंज इन इंसुलिन। तो वापस इंसुलिन में जो है वो दो पॉलीपेप्टाइड चेन्स प्रेजेंट होती हैं, ठीक है, और इसका हमारे पास प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। हीमोग्लोबिन में हमारे पास फोर पॉलीपेप्टाइड चेन प्रेजेंट होती हैं और इसका क्वाटरनरी स्ट्रक्चर होता है। और इस तरह हमारे पास मायोग्लोबिन में भी हमारे पास दो चेन्स प्रेजेंट होती हैं पॉलीपेप्टाइड्स की और उसका टर्शरी स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। यहाँ से आप लोगों का ये छः एम सी क्यूज़ कवर हो रहे हैं। एक तो आप लोगों से पॉलीपेप्टाइड चेन का पूछ सकता है, इंसुलिन में टू होते हैं, हीमोग्लोबिन में फोर होते हैं और, और मायोग्लोबिन में भी टू होते हैं। स्ट्रक्चर का पूछ सकता है, इंसुलिन का हमारे पास प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है और हीमोग्लोबिन का क्वाटरनरी होता है और मायोग्लोबिन का जो है वो टर्शरी स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। So option A is correct कि हमारे पास इंसुलिन में सिर्फ और सिर्फ दो पॉलीपेप्टाइड चेन प्रेजेंट होती हैं, ठीक है।
Next tenth में कहता है कि ऑप्टिमम पीएच ऑफ एमाइलेज। तो हमारे पास एमाइलेज का जो पीएच है वो, अ, 6.7 से लेकर 7 तक है। Option D is correct. Eleventh में कहता है कि which one is inactive enzyme without its cofactor. तो हमारे पास जो एपो एंजाइम होता है, ठीक है, अ, ये इनएक्टिव एंजाइम होता है, ठीक है, without its cofactor. Option B is correct. Next twelfth में कहते हैं कि products of the light dependent reaction. तो लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन का हमारे पास जो प्रोडक्ट्स हैं वो एन ए डी पी एच और ए टी पी होते हैं। Option C is correct. 13 में कहते हैं कि murein cell wall is composed of. तो हमारे पास जो म्यूरिन होता है इसमें शुगर्स और अमाइनो एसिड्स प्रेजेंट होते हैं। Option, uh, A is correct. Next 14 में कहते हैं कि rust and smut belongs to phylum. तो हमारे पास ये जो रस्ट एंड स्मट है ना, ये बेसिकली बेसिडोमाइकोटा से बिलोंग करते हैं। Option C is correct. Next 15 में कहते हैं कि blood cells are produced in. तो लिवर में ब्लड सेल प्रोड्यूस नहीं होते, स्प्लीन में भी नहीं होते, हार्ट में भी नहीं होते। इसमें ऑप्शन डी करेक्ट है, नन। ठीक है, हमारे पास ब्लड सेल्स बोन मैरो में जो है वो प्रोड्यूस हो रहे होते हैं। Option D is correct. Next 16 में कहते हैं कि anion size are larger than that of the, uh, atomic size because. तो हमारे पास जो एनायनिक साइज होता है ना वो लार्जर होता है, ठीक है, एटॉमिक साइज से। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारे पास जो, अ, जब भी हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स की एडिशन होती है ना तो रिपल्शन फोर्सेस जो है वो इंक्रीज हो रही होती हैं। सो that is why हमारे पास एनायन का जो, अ, साइज़ है वो लार्जर होता है as compare to atomic size. Option C is correct. Next 17 में कहते हैं कि थ्योरेटिकल यील्ड इज ऑलवेज। तो हमारे पास थ्योरेटिकल यील्ड जो है वो हमेशा एक्चुअल यील्ड से जो है वो ग्रेटर होती है। ऑप्शन बी इज करेक्ट। ठीक है, ये स्टेटमेंट आप लोगों को थोड़ी चेंज करके दी है। बुक में लिखा हुआ है कि actual yield is always less than theoretical yield. This means that theoretical yield is greater than actual yield. Option B is correct. 18 में कहता है कि discharge tube emission the cathode rays require. तो डिस्चार्ज, अ, ट्यूब के अंदर हमारे पास जो कैथोड रेज होती हैं, ठीक है, उनके लिए जो है वो हमें हाई पोटेंशियल और लो प्रेशर की जो है वो, अ, ज़रूरत होती है, ये रिक्वायरमेंट होती है। Option D is correct. Next 19 में कहता है कि which rays, uh, have largest wavelength. तो हमारे पास जो इंफ्रारेड रेज होती हैं इनकी वेवलेंथ जो है वो लार्जेस्ट होती हैं गिवन ऑप्शंस में से। Option A is correct. 20 में कहता है कि total energy of hydrogen atom in its ground state is. तो हाइड्रोजन एटम की हमारे पास जो टोटल एनर्जी होती है ग्राउंड स्टेट के अंदर वो नेगेटिव होती है, ठीक है, option C is correct. Next 21 में कहता है कि number of orbitals in M square. तो हम लोग ऑर्बिटल्स फाइंड करने के लिए जस्ट सिंपल एन का स्क्वायर लेते हैं। तो एम के लिए हमारे पास एन की वैल्यू कितनी होती है, के के लिए हमारे पास 1 होती है, एल के लिए हमारे पास 2 होती है और एम के लिए हमारे पास, अ, एन की वैल्यू 3 होती है। सो 3 का स्क्वायर हमारे पास ये आता है 9, which is your option D. ठीक है, option D is correct.
नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू नंबर 22 कहता है कि if atom exist in excited state of n is equal to 5 then maximum number of the transitions take place in. तो number of transition basically number of spectral lines का पूछ रहे हैं। तो हमारे पास स्पेक्ट्रल लाइंस फाइंड करने के लिए हमारे पास एक रिलेशन होता है n into n minus one divided by two. तो n की वैल्यू यहाँ पे 5 गिवन है, so we can say that 5 into five minus one divided by two. 5 minus 1 जो है वो 4 होता है, ठीक है, into five divided by two, 5 four are 20, 20 divided by two which is equal to 10। Option C is correct. 23 में कहता है कि nitrogen has 3 unpaired electrons according to. तो नाइट्रोजन में पास 3 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये हंड्स रूल जो है वो ये कहता है। Option A is correct. Next twenty fourth में कहता है कि orbitals with the highest energy. तो हमारे पास जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स होते हैं ना, इनकी एनर्जी जो है वो सबसे ज़्यादा होती है। Option C is correct. Twenty fifth में कहता है कि unpaired electrons in the molecule of N H three. हमारे पास एन एच थ्री में जो है वो ज़ीरो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। Option A is correct. Next twenty six में कहता है कि species with the dipole moment zero. तो हमारे पास carbon dioxide, methane, one four dibromo benzene, इन तीनों में जो है वो डाइपोल मोमेंट जो है वो ज़ीरो होती है। Option D is correct. Next twenty seventh में कहता है कि in carbon dioxide and water the hybridization of oxygen respectively is. तो हमारे पास जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है इसमें ऑक्सीजन की जो हाइब्रिडाइजेशन है वो एस पी टू होती है, ठीक है, और हमारे पास वाटर में जो है वो ऑक्सीजन की हाइब्रिडाइजेशन जो है वो एस पी थ्री होती है, ठीक है। Option A is correct. Next twenty eight में कहते हैं कि oxygen has oxygen molecule have two unpaired electrons, it is therefore. तो ऑक्सीजन में हमारे पास दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, इसलिए हमारे पास ये पैरामैग्नेटिक बिहेवियर शो करता है। Option C is correct. Next twenty nine में कहता है कि at which temperature both Fahrenheit and Celsius scales are coincide. तो हमारे पास माइनस फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड पे फ़ारेनहाइट एंड सेल्सियस स्केल जो है वो कोइंसाइड करते हैं, ठीक है। Option D is correct. Thirty में कहते हैं कि single balloon is filled with the equal volume of the hydrogen, helium, nitrogen and neon. तो कहते हैं कि which will be depleted first. तो हमारे पास जिसका मॉलिक्यूलर मास सबसे कम होगा तो वो सबसे पहले जो है वो डिप्लीट होगी, ठीक है। तो हाइड्रोजन का हमारे पास वन होता है, so option A is correct. Given option में सबसे कम मॉलिक्यूलर मास जो है वो हाइड्रोजन का है, so that's why. Next thirty one में कहता है कि dimensional formula for the change in momentum is same for. हमारे पास चेंज इन मोमेंटम जो है मतलब delta P over delta T जो है ये फोर्स की इक्वल होता है ना according to Newton second law of motion और momentum. So option A is correct. Next thirty two में कहते हैं कि dimension of the Planck's constant is same as that of. तुम्हारे पास प्लैंक्स कांस्टेंट और जो एंगुलर मोमेंटम होता है इनकी डायमेंशन जो है वो सेम होती है। क्यों सेम होती है? क्योंकि क्योंकि इनका यूनिट हमारे पास सेम है। यूनिट क्या है? Kilogram metre square per second, ठीक है। सो दैट इज वाई इनकी डायमेंशन भी जो है वो सेम ही होगी। थर्टी थ्री में कहता है कि which one is scalar quantity. तुम्हारे पास मैस जो है वो स्केलर है, बाकी एक्सेलरेशन, मोमेंटम और इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी ये सारे वेक्टर्स हैं। Option A is correct. Next thirty fourth में कहता है कि body in equilibrium must have. तुम्हारे पास कोई बॉडी अगर इक्विलिब्रियम में है ना तो उसकी एक्सेलरेशन जो है वो लाजमी ज़ीरो होनी चाहिए, ठीक है। Option D is correct. Thirty five में कहता है कि area under the acceleration time graph represents. तो हमारे पास ए जो है it is equal to V by T होता है, ठीक है। तो वी जो है वो किसके इक्वल हो जाएगा? V is equal to A T, ठीक है। तो हमारे पास ये एक्सेलरेशन और टाइम का पूछ रहा है, एक्सेलरेशन एंड टाइम ये आ गया, तो it is equal to velocity changes. Option B is correct. Thirty six में कहता है कि numerical value of the displacement to the distance is equal to. तो डिस्प्लेसमेंट को डिस्टेंस पे जब हम लोग डिवाइड करते हैं तो it is always equal to और less than one. Option D is correct, ठीक है, वन से ज़्यादा नहीं हो सकती। थर्टी सेवन पे कहता है कि two bodies of the masses one and four are moving with the equal kinetic energies, the ratio of their their linear momentum will be. तो देखो हमारे पास दो बॉडीज़ हैं जिनके मैसेज हमारे पास वन एंड फोर हैं, कहते हैं कि उनकी काइनेटिक एनर्जी जो है वो सेम है। तो कहते हैं कि आप लोग बताओ इनकी जो रेशियो होगी लीनियर मोमेंटम की वो क्या होगी। तो आपको पता है लीनियर मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी का क्या रिलेशन है। तो स्टेटमेंट में उसने बोला कि इनकी काइनेटिक एनर्जी जो है वो सेम है। तो हम लोग रिलेशन इस तरह से बनाएंगे जिसमें हम लोग सिर्फ और सिर्फ मैसेज को मोमेंटम को कंपेयर कर रहे होंगे, ठीक है। हमारे पास मोमेंटम जो है वो P one divide by P two it is equal to under the root of M one divide by M two, ठीक है। So P one divide by P two ये क्या हो जाएगा, it is equal to M one हमारे पास वन है, एम टू जो है हमारे पास फोर है, इनका ओवरऑल हम लोग अंडर रूट लेंगे तो वन का तो वन ही आता है, डिवाइड बाई टू का क्या आ जाएगा वन। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं one ratio two which is your option D. Next thirty eight में कहते हैं कि newton second is the unit of. तो न्यूटन सेकंड हमारे पास चाहे वो लीनियर मोमेंटम का यूनिट होता है, ऑप्शन डी इज करेक्ट, ठीक है। देखो हमारे पास आ, क्या होता है linear momentum, P is equal to M V, mass का तो हमारे पास किलोग्राम होता है, ठीक है, और इसका वेलोसिटी का क्या आ जाएगा मीटर पर सेकंड, जिसको हम लोग लिख सकते हैं newton second. Option D is correct. Thirty nine में कहता है कि particle तो mass M has momentum P, its kinetic energy will be. हमारे पास काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम का इस तरह से रिलेशन है कि kinetic energy is equal to P square divide by two M, which is your option D.
नेक्स्ट फोर्टी में कहते हैं कि in projectile motion range is equal to height at, तो जब भी हमारे पास थीटा जो है वो सेवेंटी सिक्स डिग्री होगा ना, तो रेंज हमारे पास जो है वो हाइट के इक्वल हो जाएगी, which is your option D, none. ठीक है, तो आप लोगों ने इस सेवेंटी सिक्स को याद रखना है, ये आप लोगों का शॉर्ट क्वेश्चन बी था। फोर्टी वन में कहता है कि hunter aiming a bird in tree should aim, तो अगर एक हंटर है वो बर्ड को शूट करना चाहता है तो वो अपना निशाना जो है वो उस बर्ड से थोड़ा सा ऊपर की तरफ लगाएगा। ठीक है, option A is correct. Forty two में कहता है कि missile is fired when the speed of 98 metre per second at 30 degree horizontally, the missile is airborne for, मतलब हम लोगों ने टाइम फाइंड करना है। ठीक है, तो उसके लिए हमारे पास रिलेशन है T is equal to two V sine of theta divided by g. ठीक है, तो वेलोसिटी हमारे पास 98 मीटर पर सेकंड है, so we can say that 2 multiply 98, theta यहाँ पे हमारे पास 30 है, so sine of 30 divided by g की जगह हम लोग जो है वो 9.8 पुट करेंगे। साइन ऑफ 30 हमारे पास वन ओवर टू होता है, जिसको हम लोग 0.5 लिख सकते हैं, so we can say that 2 multiply 98 multiply 0.5 divided by 9.8। तो इसको आप लोग खुद सॉल्व कर लो, आप लोगों के पास ये 10 सेकंड्स बनते हैं। ठीक है, which is your option A. Next 43 में कहता है कि light and heavy body have equal kinetic energies, which one has greater momentum. देखो हमारे पास काइनेटिक एनर्जी के दो रिलेशंस हैं, एक हमारे पास kinetic energy is equal to one over two M V square है। ठीक है, दूसरा हमारे पास है जी kinetic energy is equal to P square divide by two M. अब हमारे पास देखो उसने यहाँ पे एक तो मैसेज की बात की है, लाइट एंड हैवी बॉडी की बात की, this means that light and heavy जो है ये मैस पर ही डिपेंड करते हैं ना। ठीक है, तो मैसेज की बेस पे हम लोगों ने लाइट एंड हैवी बॉडी का नाम लिया है। दूसरी यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी की बात हुई है एंड थर्ड थिंग यहाँ पे मोमेंटम की बात हुई है। तो फिर हम लोग सेकंड रिलेशन को यूज़ करेंगे क्योंकि इसमें मोमेंटम का भी जिक्र है। ठीक है, तो हमारे पास ये बन जाएगा kinetic energy is equal to P square divide by two M. अब यहाँ पे उसने बोला कि काइनेटिक एनर्जी हमारे पास अगर इक्वल हो तो मतलब हम लोगों ने जो है वो मोमेंटम और मैस का बताना है। तो काइनेटिक एनर्जी को अगर हम लोग इग्नोर करते हैं, मैस को हम लोग इधर लें तो हमारे पास ये बन जाता है two M is equal to P square. This means that momentum is directly proportional to mass. ठीक है, सो इस लिहाज से देखें तो हमारे पास जो हैवी बॉडी होगी ना उसका मोमेंटम जो है वो ज़्यादा होगा। Option B is correct. Next 44 में कहता है कि centripetal acceleration of the car travelling at the constant speed around the frictionless circular path. तो एक कार है, ठीक है, उसकी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है और वो कांस्टेंट स्पीड के साथ जो है वो किसी भी फ्रिक्शनलेस सर्कुलर ट्रैक के ऊपर जो है वो मूव कर रही है। ठीक है, तो उसका मैग्नीट्यूड जो है वो तो कांस्टेंट होगा, लेकिन उसकी जो डायरेक्शन है वो वेरी करेगी, चेंज होगी। ऑप्शन बी इज़ करेक्ट। और ये सेम एमसीक्यू आप लोगों के पास KMUCAT टेस्ट नंबर 1 में भी आया था। ठीक है, नेक्स्ट 45 में कहता है कि यूनिट ऑफ एंट्रोपी, तो एंट्रोपी का यूनिट हमारे पास जो है वो जाउल पर केल्विन होता है। Option C is correct.
Next 46 में कहता है कि students were dash and the teacher therefore did not take the class. The students were a few and the teacher therefore did not take the class. Option B is correct. 47 में कहता है कि he has dash his pen and is buying another pen. He has lost his pen. Option B is correct. Next 48 में कहता है कि it is useless dash them. They are sure to have left the house by now. It is useless calling them. ठीक है, option D is correct. 49 में कहता है कि if you had passed your examination we dash a celebration. So if you have you had passed your examination we we would have a celebration. Option C is correct. 50 में कहता है कि the building was completely dash by the fire. The building was completely destroyed by the fire. Option D is correct.
तो ये था आप लोगों के पास phase 2 का practice test number 5। उम्मीद है कि आप लोगों ने काफ़ी कुछ सीखा होगा।